श्री हरिवन्स श्री राधा वल्लब श्री हरिवन्स ओम अज्यान तिम्रान धस्य अज्यान अंजना सलाकया चक्ष रून मिलितम यें तसमे श्री गुरुवे नम्हा श्री राधा वल्लब श्री हरिवन्स आज की चर्चा में आजामिल प्रसंग पर चर्चा की जाएगी उससे पहले स्टी राधा नाम की इर्दन कर लिया जाए थोड़े पल के लिए राधा राधा Radha, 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 Radha. राधा, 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 शीया, राधा, राधा, Radha, Si Radha, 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 Si Radha, Radha. Radha, Radha, Shri Radha, Radha Radha, Radha, Shri Radha Radha, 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 Shri Radha Radha, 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 Shri Radha Radha, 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 Radha Radha, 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 Shri Radha Radha, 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 Shri Radha जैसे कि हम सभी जानते हैं अजामिल ब्राम्र परिवार के थे लेकिन उनके कर्व ब्राम्र हित में ना थे वो ब्राम्र होते वे भी गलत काम कर रहे थे गलत खान पान कर रहे थे गलत आचन कर रहे थे परन्तु भगवान की किर्पा तो हुई उन पर क्योंकि पूर्व संस्कार था तो ऐसे में भगवान की किर्पा से अजामिल के घर में जो गोर पापी हो चुका था ब्राम्र होने के बाद भी भगवान के दिव संत महात्मा जो नित भगवान का सुमिरन करते हैं जाप करते हैं उनके घर्म पधारे लेकिन अजामिल की इस्तिति क्या थी अजामिल घर लोट रहा है मान्स मचली लेकर उसके भाग खुलने वाले थे उसे भान नहीं था वो गलत कर्म में लिप्ट था लेकिन जैसे उसने संत महात्माओं को देखा उसके पूर संसकार के वज़े से उसने संत महात्माओं को प्रणाम किया संत महात्मा देखकर पहचान गए कि ये ब्रहामण होते वे भी प्रतित हो चुका है लेकिन भगवान किसी किर्पा के द्वारा ही इस आजामिल का उधार कराने के लिए उन संत महात्मा को वहां भेजा गया है ब्रहामण भगवान यहां समझ गए थे तो उन ब्रहामण भगवान ने यहां किर्पा की कि तुम्हारी पत्नी गर्व से है अब अपने पत्नी से जो पुत्र पैदा होगा उत्पन होगा तुम उसका नाम नारायन रख देना इसमें तुम्हारा कल्यान होगा अजामिल ने ऐसे ही किया जो पुत्र अपनी पत्नी से पैदा हुआ जो की वैस्या थी उसका नाम अजामिल रख दिया वो नारायन रख दिया अजामिल ने हर समय अब अपने पुत्र का नाम ही बुकारता रहता था क्योंकि पुत्र में बहुत आ सकती थी नारायन नारायन कहता था नारायन चुकि भगवान का नाम है और भगवान की किरपा से अजामिल को प्राप्त हुआ है बालक धीरी धीरी थोड़ा बड़ा होता गया अजामिल की आसकती अपने पुत्र में काफी हो गए नित अपने पुत्र का नाम ही बुलाता रहता था कोई भी कार हो नारायन नारायन करता था नारायन को पुकार करके अपने सभी कार करवाता था नारायन से कभी विलिक नहीं होता था नाम चलता रहता था यही उसके जीवन में सुभ होना था दिविसंत महत्मा भगवान की किरपा सही हमारे जीवन में पधारते हैं और हमारे जीवन की पूरी दिसा को ही बदल देते हैं हमें ये अजामिल की कथा से आज जाने को प्राप्त हो रहा है जो वेक्ति घोर पापी से पापी क्यों न हो यदि भगवान की किरपा प्राप्त हो जाती है तो उसके जीवन में वह प्रकास आ जाता है जैसे अंदकार के बाद प्रकास आ जाता है और वहां अंदकार खतम हो जाता है अजामिल के जीवन में भी ऐसा ही हुआ वहां नित नारैन नाम जाप कर रहा है भगवान नाम की यह महिमा है कि चाहे स्वाद से लो चाहे बेश्वाद लो चाहे जान कर लो चाहे अंजाने में लो भगवान का नाम तार देता है भगवान का नाम परम कल्यानकारी है भगवान का नाम परम आनन्द देने वाला है ऐसा आनन्द अजामिल को प्राप्त होने लगा था अब जीवन का अंध समय आने वाला है जीवन के अंध समय में किसको भान रहता है कि कब अंज समय आ जाए, अजामिल का समय आने वाला है, अब अपने जीवन के सभी पापों को देखते हुए, उनके पापों को देखते हुए यमराज ने यमदूत भेजे, यमदूत उसके प्राण हरन करने के लिए आ गए और उसका प्राण निकालने जा रहे हैं, और वहा बहुत ही सोक में हो गया, दुखी हो गया, वहां चिलाने लगा, क्योंकि वहां निदर जा रहे हैं, उसे बहुत कश्ट हो रहा है, परंतु नारायन नाम का प्रभाव यह हुआ, कि उसी समय भगवान के पारसद भी वहां आजते हैं, और यमदूतों को रोकते हैं कि नहीं, त बहुत कश्ट हो रहा है, नारायन तु कहां है, इस तरह अजामिल अपने जीवन के अंध समय में पुकारने लगता है, यमदूत यह प्रियास कर रहे हैं उसके प्राणहरन करने का, परंतु उसी समय भगवान के पारसद आके यमदूतों को साउधान करते हैं कि तुम इनको नहीं ले जा सकते, क्योंकि इसने भगवान का नाम जाब किया है, भगवान ने स्वयम कहा है, अंधकाल में जो जिसका इश्मन करता है, वो उसी को प्राप्त होता है, इसने भगवान का नाम जाब किया है, चाहे अपने पुद्र भाव से लिया हो, चाहे जैसे भी लिया हो भगवान को मान के लिया हो भगवान का नाम फल देने वाला है आप नहीं इसको ले जा सकते हैं तो यमदूतो को ऐसा सुनकर ऐसा भान हुआ कि हम अब अजामिल को नहीं ले जा सकते तो वो वहां से चले गए ये सब वारताएं अजामिल सुन रहा है भगवान के पारसद और यमदूतों की बातों को और ध्यान दे रहा है कि अरे भगवान का नाम जो कि मैंने पुत्रभाव से लिया था अपने पुत्र के नाम को लिया था ये नाम इतना कल्यानकारी है यदि इस नाम के मैं आसिर्थ हो जाऊ तो मेरे इतने पाप हुए हैं, वो मेरे पाप कट सकते हैं, उसकी मृतिव नहीं हुई, भगवान के पारसदों की किरपा से, भगवान के नाम की किरपा से, उसकी उस समय मृतिव नहीं हुई, वह एक ऐसी बोध इस्थिती को प्राप्त हो गया, ऐसी बोध इस्थिती को प्रा अब वह अपने सरीर के भाव से उपर उठकर भगवान में ही रम गया और नित भगवान के नाम का चिंतन रूप का चिंतन भगवान में मन लगाने लग गया उसकी सभी गलत क्रियां खतम हो गई अब वह धीरे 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 समय वेतित करते हुए भगवान में ही अपने समय को कुछ वर्सों के बाद कुछ समय व्यतीत हुआ फिर वहाँ वही पारसद विमान लेकर आए और अजामिल को अपने साथ ले गए देखिए नाम का परभाव क्या होता है नाम के परभाव से अजामिल जो घोर पापी घोर विसाही मांस खाने वाला पर इस्त्री गामी वैसे वि करता है अंता करन को सुद्ध करता है सभी पाप का नास करता है अता हमें भगवान का नाम प्रीति पूर्वक जाप करना चाहिए और अपने असुद आचनों से अपने असुद क्रियाओं से हमें बचना चाहिए नाम के प्रभाव से हम बच सकते हैं इसलिए हमें नाम का सार नघ्चह लक्त है जय श्री राधा वद लब türREE सु रिंदाव फीव इन डाव डाशल स्री रे हरी वद सपया लगें